थाना गौतमपुरा के ग्राम कांकवा के जमीन पर कब्जा मिलने के बाद फसल काटने पहुंचे ग्राम मुंडला कला के पट्टाधारी दलित मायाराम के परिवार पर ग्राम कांकवा के बाबू सिंह राजपूत परिवार के एक दर्जन से ज्यादा लोगों ने हमला कर दिया। इस मामले में नौ लोग घायल हुए हैं, जिसमें से एक की मौत हो चुकी है, वहीं सात गंभीर रूप से घायल है, जिन्हें इंदौर रेफर किया गया है। मारपीट में घायल मुंडला कला के दलित मायाराम की शुक्रवार दोपहर को मौत हो गई। घायल की मौत की सूचना मिलते ही मृतक के परिजन और गांव वाले आक्रोशित हो गए। मृतक का पोस्टमार्टम शनिवार को इंदौर में किया गया। वहीं ग्राम कांकवा व मुंडला कला में बड़ी संख्या में पुलिस फोर्स तैनात किया गया। घटना में फरियादी पक्ष के नौ लोग घायल हुए हैं। घायलों में सात को गंभीर हालत में इंदौर रेफर किया गया है, जिसमें साठ वर्षीय मायाराम की शुक्रवार को मौत हो गई। घटना के बाद अपर collector, SDM, SP, additional SP, SDOP, तीन थानाओं के टीआई रात 11 बजे कांकवा गांव पहुंचे और वहीं खड़े होकर आरोपी का जेसीबी से दो मंजिला मकान तुड़वाया, जिसमें एक दर्जन से अधिक भैंस, 11 बकरी, एक घोड़ा खुला छोड़ दिया और दो आरोपी बाबू सिंह व पवन को हिरासत में लिया। वहीं सात आरोपी फरार हैं। दरअसल कांकवा गांव की 30 से 40 बीघा की जमीन को लेकर सन 1961 में विवाद चल रहा है। फरियादी पक्ष दलित परिवार को सन 2002 में इन जमीनों के पट्टे बांटे थे। बाद में पट्टेधारी और कब्जेधारी दबंगों के बीच विवाद हुआ और मामला कोर्ट तक पहुंचा। कोर्ट ने पट्टेधारियों के पक्ष में फैसला सुनाया। कोर्ट के आदेश पर 22 फरवरी 2023 को पट्टेधारियों को कब्जा दिलाया गया। कब्जा लेते वक्त फसल खड़ी थी। इस फसल को काटने पट्टाधारी फरियादी वहां पहुंचे और मारपीट हो गई। Dophar News के लिए गौतमपुरा से अनिल कुशवाहा की रिपोर्ट।